नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम के तहत लोक सूचना पदाधिकारी बिहार सूचना आयोग के द्वारा चार बिंदुओं पर मांगी गई सूचना से संबंधित सूचनाएँ देने से इनकार किया, यह कहकर कि बिहार सूचना अधिकार नियमावली 2006 में देखा जा सकता है। जो भी सूचनाएँ मैंने चार बिंदुओं पर मांगी तो वह जो जवाब दिए हैं वो आप लोग स्क्रीन पर अच्छी तरह देख लें। आपके द्वारा मांगी गई सूचनाओं से संबंधित प्रावधानों को कृपया सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 और बिहार सूचना का अधिकार नियमावली 2006 यथा अद्यतन संशोधित में देखा जा सकता है। उक्त दोनों दस्तावेज पूर्व प्रकाशित सार्वजनिक दस्तावेज हैं, अवेलेबल इन पब्लिक डोमेन। ऐसी स्थिति में उक्त सूचनाओं को बिहार सूचना आयोग के राज्य लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा धारित अथवा उसके नियंत्रण में होना नहीं माना जा सकता है। उल्लिखित तथ्यों के आलोक में आप मांग की गई सूचनाओं के लिए पूर्वोक्त दोनों दस्तावेज का अवलोकन कर सकते हैं। अब यह अवलोकन हम लोग कहाँ करेंगे, क्या करेंगे, इसकी कोई जानकारी नहीं दी गई और इससे संबंधित अगर सूचनाओं से असंतुष्ट हों तो वो प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह विधि पदाधिकारी के समक्ष अपील करने का भी बताया गया है। आप यदि असंतुष्ट हैं तो अपील कर सकते हैं। मैं जिन चार बिंदुओं पर सूचना मांगी थी तो उन चार बिंदुओं का मैंने वीडियो पहले भी बना चुका था, आज भी आप लोग जानकारी के लिए देख लें। मैंने तीन बिंदु मुख्य रूप से से संबंधित जानकारी के लिए मांगा था। मैं आरटीआई एक्ट से संबंधित निम्नलिखित जानकारी चाहता हूँ। धारा बीस एक के तहत किस किस स्थिति में दोषी PIO पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी संपूर्ण जानकारी चाहिए। दूसरा, धारा बीस दो के तहत किस किस स्थिति में दोषी PIO पर कार्रवाई किया जाता है, इसका क्या मापदंड है, इसकी भी संपूर्ण जानकारी चाहिए। तीसरा था, यदि PIO द्वारा सूचना देने में विलंब के कारण आवेदक को क्षति होती है तो इसके लिए आवेदक को धारा उन्नीस आठ बी के तहत आवेदन देने के लिए आवेदक को कहां और किस मापदंड के आधार पर आवेदन देना होता है, इसकी जानकारी चाहिए था। इसी बिंदुओं पर मैंने सूचना मांगी थी जो एक सप्ताह के विलंब से भी लोक सूचना पदाधिकारी बिहार राज्य सूचना आयोग के द्वारा भेजा गया है, लेकिन ये लोग भी अपना डेट का तो मनमानी करते ही हैं। देख लें, यह मैंने 12 सितंबर को लगाया था, इन्होंने 12 अक्टूबर को तो साइन करके दिया, लेकिन इसको रजिस्ट्री डाक जो है ये 18 अक्टूबर को किए हैं, जो मुझे कल मिला था 21 अक्टूबर को। ये 18 है क्योंकि 12 को देखें बनाया गया है। आप लोग पत्रांक भी देख लें, तीन सौ सड़सठ, इसमें भी तीन सौ सड़सठ है। अब ये मैं आप लोगों से ही सलाह लेना चाहता हूँ, जानकारी लेना चाहता हूँ कि आप लोग भी इसे पर कमेंट कर अवश्य एक दूसरे को जानकारी प्रदान करने की कृपा करें, जिससे हम सभी को भी भ्रष्टाचार के खिलाफ आरटीआई के द्वारा लड़ने में एक सहयोग मिल सके। अब इसे अपील किया जा सकता है या नहीं, आप लोग भी कमेंट कर अवश्य बताएँ और एक दूसरे को जानकारी भी शेयर अवश्य करें कि बिहार राज्य सूचना आयोग में यदि दस्तावेज यह अवेलेबल है तो उसकी प्रति दे देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, या हम लोगों को इसकी जानकारी खुद कहीं किताब से या किसी जानकार से लेना चाहिए। जय हिंद।